स्वागता आपका आल इंडिया आगन बाड़ी न्यूज चैनल में दोस्तो आपको बता दो अगर आप सची खबरे पाना चाहते हैं दोस्तो आगन बाड़ी की हो या अन्ने कोई खबरे तो दोस्तो यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेसन बेल भी दोस्तो आउन करने ताकि आपको हर अपड़े नमस्कार दोस्तो स्वागता सभी का आल इंडिया आगन बाड़ी न्यूज चैनल की सच्ची खबरों में यहां पे आप लोगों के लिए मैं बहुत बड़ी खबर लेकर के आया हूँ क्योंकि यह सूचना ले प्राप में है और इसमें आंगन बाड़ी बहनों के लिए दरसल उत्तर प्रदेश से है यह खबर इसके बाद में आने वाली है आपके लिए पंजाब जैसे हरियाना बहुत से राज्यों से खबरे और आपको आप बता दू अब समय हमें मिल पाएगा और आज से आप लोगों के लि से सुचना आ जाए तो आप लोगों को अंदाजा हो रहा होगा कि आप लोगों के लिए ही कितना प्रयास किया जाता है हर एक भाई बहन कहीं न कहीं प्रयास करते रहते हैं उनके प्रयासों को हम आपके पास तो कहुंचाते हैं कि आप लोगों के लिए वो क्या-क्या कदम उठा रहे हैं जिल लोगों को लगता कि कुछ नहीं हो रहा घर में बैठे रहने से कुछ नहीं होगा लेकिन आपको बता दूँ यहां पर बता जा रहा कि उत्तर प्रदेश में दोजा सत्रा में जो अक्टूबर नमबर दिसंबर तीन माह का जो मांदे कटा था आप लोगों पे उन्होंने लेटर जारी कर दिया है मुख्यमंतिर जी ने निजेसक जी को निजेसक जी ने काया कि हमें जैसे ही मिलती है सूचना और उसके बाद में मांदेव का भुगतान कर दिया जाएगा अब इधर एक भाई इनका भी प्रयास है इन्होंने जन सूचना अधिकारी अपना नियम का पालन करते हुए और यह जानकारी मांगी है तो इनको भी इसी के संबन्द में कुछ ने कुछ जानकारी आएगी तो हर कोई प्रयास जो कर रहा है अच्छे के लिए कर रहा है ताकि आप चर्चा मेरें बहिने चर्चा मेरें तब ही समस्यां सुनी जाएंगी यहां पर बताया जा रहा है जो तीन महीने का मांदे था आंगनबाडी कारकरती एवं साहिकाओं का वो मांदे भुगतान संलंगन पत्र महिला एवं बालवेका सम्दिस सैयुकत समिती की मातर समिती जो सभापती हैं डाक्टर संगीता बलवन्त के आधिश पत्र दिनांग जो 27 लेकिन इससे आपको अंदाजा ये लग जाएगा कि अगर यहां के लिए जानकारी जो निकल के आते हैं वो हर जगए के लिए होगी दरसल मांदे अगर मिलेगा तो सभी का मिलेगा इन चीजों से आप बिलकुत स्वतंत रहिए और आपके प्रयासों को हर एक बहन उठा तक लंबित पड़ा है बिंदुवार जो विस्तरत जानकारी प्राप्त करें ऐसा सब कुछ पॉइंट एक में उने जानकारी के लिए मांगा है और पॉइंट दो में उने जानकारी क्या मांगी कि जनपस साजहापुर में भावल खेडा परयोजना की साहीका स्रीमती गुड सारे दोरा अभी तक किन कारणों से नहीं दिया जा रहा है कारण इस पश्ट करते विए इसके लिए दोसी अधिकारी वा करमचारी कौन है करपिया दंडात्मा कारवाई सुनिश्चित करते विए जानकारी प्रदान करें तथा यह भी इस पश्ट करें कि उक्त साहिकाओं क भुकतान जो है पिछले मांदे भुकतान का एरियर भुकतान कब तक किया जाएगा हर एक जानकारी और सासन से मांगी गई है इस लेटर में जो दिया गया है दरसलिए बहुत अच्छा लिखा जिस भी भाई बहन का ये कदम होगा वाकई बहुत सरानी है नंबर तीसरे पॉ सानिया 2017 का तीन मांगा कटा मांदे उसके लिए जानकारी मांगी गई है और आपका जो दो मांगा एरियर जनवरी फरवरी मार्च अब तो हो गया तीन महीने और वो मांदे ये सभी मांदे दरसल अभी तक नहीं आए है ये कब तक आएंगे इन चीजों को लेकर के जो है जा करवाई भी की गई है उसके बारे में भी सुचना दी जाए और कृपया जानकारी प्रदान की जाए तो ये चार पॉइंट आपके आपने देखे बहुत ही जो है इसमें वजन है कहने का ये मतलब है कि यहां पे आप लोगों की भलाई के लिए हर एक पॉइंट को रखा गय है और ये सब वावाही के लिए कर रहे हैं दरसल मैं यही कहना चाहूँगा चैनल पर जो लोग वीडियो देखने जवाब वो दें कमेंट करें और बताएं कि ऐसे लोग जो ऐसे सवाल करते हैं फरजी के जिनके घर में चार हजार सिर्फ मात रुपए मिलते हैं अगर वहां बहने में जाने के लिए अंगनबारी बहने को बुलाया जाता है और जब मांदे की बारी आती है तो चार-चार महीने उनका मांदे ही ना मिले कहीं 2017 में 3-3 महीने का मांदे काट लिया जाए तो उसके लिए आवाज तक नहीं उठाई जाए ऐसे लोग होते हैं जो गुमराह करने के लिए मैदानों में भूमते रहते हैं दरसल आपको बता दू पांच नंबर पे जो लिखा हुआ है वन्चित उक्तकार करती हैं वह साहिकाओं का मांदे बुक्तान कब तक दे दिया जाएगा करपिया जानकारी प्रदान करें ये भी पूछा गया कि कब तक ये सब कि बात है यहां पे भगवदी है विस्व मोहन भारत द्वाज जी और बहुत अच्छा बहुत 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 बधाई आपको और ये हैं चमकनी गाडीपुर से है पोस्ट इनकी है दलेल गंज जिला है सहाजहाँपूर और यहां पे पिनकोड बगरा 24 जो और 20 01 और उत्तर प्रदेश से ही है उनका मॉबाइल नंबर वगएरा भी यहां पे पढ़ा हुआ है बहुत बहुत बधाई और बहुत धन्यवाद भाई को डाक टिकट वगएरा लगा करके अच्छे से और यहां पे यह बेजा गया है यहां पे आप देख सकते स्पीड पोस्ट किया गया है तो मैं यही कहना चाहूँगा जो अपने देखो पढ़ा लिखा इंसान है वो ऐसे चीज़ें सरकार्स प्रतासन से मांग कर सकता है और जानकारी भी ले सकता है बहुत अच्छी बात है क्योंकि जागरूख होंगे इतने जादा सोसर से उतनी जादा बहने भी मुक्त होती च चोड़ें सब्सक्राइब करवाएं उनको क्योंकि यही एक मात सच्चा चैनल है जहां पर आंगन बाड़ी बहनों की सही सही खबरें रोज जो है सुबह साम दी जाती है आप लोगों को और आगे जो हरियाना के कैथल से जो खबर निकल के आ रहे मैंने कहा था पंजाब और हरियाना से भी यहाँ पे खबरे में लेकर किया हूँ और आने वाले समय में हर राज्यों से आपकी ऑफिसली जो खबरे होंगी वो मैं देने का प्रयास करूंगा वहाँ पे क्या कारकरम चल रहे हैं और वहाँ पे कहां तक उनका मान दे और क्या क्या चीज़े हुई हैं सब वहाँ पे बता जा रहा है कि पोक्सो एक्ट के तहए जो अच्छे वा बुरे इस पर्स के बारे में बताया गया है और बच्चों कि सरीर से उनके जो साथ होने वाली किसी प्रकार की हरकत के लिए पोक्सो एक्ट के तहए सजा का क्या प्रावधान है इसके बारे में सब कु सब लोग जानते हैं और खास करके जिसके संसकार अच्छे हैं और माबाप अच्छे हैं वहाँ पर ये चीजे समस्यां देखने को मिलेंगी ही नहीं और आगे बताना चाहूँगा उत्तरपदेश के महबा से जो ख़बर निकल किया है कि हैंटी करपसंट टीम ने जो है आर जो एस के जो जेई हैं उनको रिस्वत लेते हैं रंगे जो हाथों पकड़ा था गिरपतार भी कर लिया गया है विभाग में इसको लेकर के हड़कम की दोस्तों मच चुका है तो आगे दिखाते हैं आपको ये हैंटी करपसंट टीम के जो R.E.S. के जो जेई हैं दरसल यहां पे ये रिस्वत लेते हुए इनको रंगे हाथों पकड़ा गया है आप देख सकते हैं यहां पे और ये खबर बहुत बड़ी है क्योंकि आपको बता दू सरकार के लाख प्रियास के बाद भी रिस्वत खोरी पर नहीं लग रही है लगा आपको मैं कहना चाहूँगा चाहें आंगन बाड़ी बहने हूँ आंगन बाड़ी बहने को सुपरवाइजर सोसल कर रही है हर जगह की इस्तित नहीं है क्योंकि हमने देखा है बहुत सी बहने आपे जुड़ी हुई है और एक जीता जाता उदाहरण है हमारी ही बहन प्रिय दी जाएगी अगर अच्छी सुपरवाइजर बहने हैं अच्छे तरीके से जो है कारे कर रही है तो उनकी यहां पे चर्चा भी होगी ऐसा कुछ नहीं क्योंकि समाज में जो दिखाया जाएगा वैसा ही समाज बनता चला जा रहा है जैसे आज देख रहे हैं आज के समय में मोदी जी मोदी जी दीख रहे हैं तो इंसान मोदी जी को लेकर के आगे भागता हुआ चला जा रहा है महोबा में देख लीजिए जो जिले में एंटी करफसन टीम के जो आपके आर एए जो आर ए एस के जो जिए हैं रिस्वत लेते पकड़े गए थे तो आंगनबारी भावन में रंगे हतों गिरफतार कर लिया यह होती है कि आपको जागुर्टा को लेकर के आप कभी पहल करेंगे तो ऐसी रिस्वत खोरी और ऐसे अत्याचारों से आप बच पाएंगे सो सर तभी दोस्तों मुक्त होगा जब आप प्रयास करेंगे क्योंकि आपकी आवाज को बल देने के लिए हम यहाँ पे बैटे हैं जब कोई सुनता नहीं है आपकी तो आप हम आवाज लगाएंगे संगटन आपके पीछे खड़ा होगा लेकिन वही चीज़े पहले प्रया के लिए 70,000 रुपे दरसल भुक्तान को लेकर कि वहाँ पे मांगे थे इनोंने गलत तरीके से तो इसी चीज़ को लेकर के पकड़ लिया गया इनको और ठेकेदार जो नीरच कुमार ने 10,000 रुपे की मांग की ती और ठेकेदार मिनतों के बाद 6,000 के मामले का भुक्तान त चला जा रहा है और हमारे संगठन प्रयास बहुत कर रहे हैं लेकिन जब प्रयास उनके तभी संभा होंगे जब आप लोग अपने इस तरसे उठकर के आएंगे और आवाज उठाएंगे दरेंगे नहीं तभी कुछ न कुछ होगा और यहाँ पे आपको बता दू अगली ज चीजों को लेकर के काफी परिसाने लोग विकास खंड जो कीरती नगर के में जो ग्राम पंचायत जो आपका मुस्मोला है वहां की यह बात है निर्माणा अधी नागनबाडी के इनका भावन निर्माण कार चार साल से जो हो चुके हैं फिर भी पूरा किया ही नहीं गया त वहां से आप लोग हमें अपना फोटो वगारा भावन का ऐसा भेज सकते हैं अगर भावन की स्थित खराब है क्योंकि यह भी बहुत जरूरी है कोई आगे चल करके कोई घटना ना हो तो इन चीजों से लिए पहले सजग हो जाएं तो जाद आच्छा होगा उत्तरा जो उत ना उस हिसाब से उसमें माटेरियल यूज किया जाता जो टिक सकें दरसल कच बनाया जाते हैं भुकम प्रोधी कच लेकिन दरसल वो आभियों में भी नहीं जेल पाएंगे वो तूट जाएंगे भुकम को छेलने के उनमें छमता ही नहीं होती है तो यहाँ पे आप देख र आया तो प्रसूता को देखते ही निजी स्पिताल में ले जाने का सुझाओ दिया सुझाओ ही नहीं बलके स्पिताल का नाम भी बताया और कहा कि वहां सस्ते में काम हो जाएगा आसा करकरता ने जो इसका विरोध किया तो वार्ड आया उसने जगड़ने लगी दोस्तों तो ये सब तमाम ही ती जहां की थी दोलभी बहने होंगी उनको वाँ के बारे में जानकारी होगी और पंजाब के होस्यारपुर से ये जो खबर निकल कहा रहा है ये काफी अच्छी खबर है यहां पे आप देख रह stall का रही है और क्जा वहाँ पे बात हो आसा वर्करने सिवि लिरेटर जो यूनियन जिला की तरब से अपनी मांगो संबंदी जो जथे बंदी की नेताओं कमल जीत काओर और बलविंदर काओर ने नेताओं तो में सिविल सर्जन होसियार को डाक्टर रेडु सूथ से बैठक भी की गई तो यहाँ पे वो जानकारी मिलती हुए आप लोगों को पंजाब की बहनों के जर्ये और पंजाब के फरीद कोट से यह जो खबर है निकल के आ रहे इसमें दरसल क्या बताया जा रहे है आँपे देख रहे हैं काफी बहनों को कुछ हमारे भाई लोग समझा रहे हैं तो लेकिन वहाँ पे क्या है जच्चा बच्चा से संभाल की जो है ट्रेनिंग दी जा रहे है दरसल जच्चा बच्चा को ले करके तो यह भी एक अच्छा और सरानी कदम है आने वाले समय में जागरूपता को ले करके पंजाब के फरीद कोट से यह 10 दोस्तों खबर थी और आगे चलते हैं जच्चा बच्चा से संभालने की लेकर करके इसमें थोड़ा और आपको बता दूँ कि सिविल सर्जन डाक्टर जो अमरीक सिंग सिंधू ने इस थानी ट्रेनिंग जो एकसी हाल में पहुँचकर आसा कार करता हूँ वो आसा फैसिलिलेटर की चैठे में और साथ में माडूल की पंच जिस्टी ट्रेनिंग की नए वैच की सुरुआत करवाई थी दरसाली अभी हाली की खबरे हैं लेकि मिलाटा भायो और बेहनों के जर्ए जिने में 900 आसा वरकरें उसको लेकर के ये खबर थी पंचाब के मोगा से और पंचाब में जो मोगा बेटیयों को बचाने की जिम्म Eduardo संभालने वाले विभाग ने महिला कि दिवस के मौके पर 600 ऐसी आसा वरक्रों को नास्ता करा दिया है जो है ही नहीं बता जा रहा है। जो है ही नहीं हैं और जिले में आसा वरकत काम कर रही है, 900 लगबग जो आपके रिफरिस्मेंट का बिल सिविल सरजन के पास, 1500 का पेस कर दिया गया है, मा आप लोग कम से कम सेयर करें जो आपके वहां के जागरूप लोग होंगे उन तक आवाज हमारी जाएगी और वो भी ऐसे प्रयास कर सकते हैं ऐसे लेटर लिख सकते हैं अपने सुचना अधिकारी जो हैं उनको और वहां से अपनी सुचनाएं प्राप्त कर सकते हैं जो आपको आपका समीधान जो देता है ऐसे चीज़ों का अधिकार तो उन चीज़ों को अपने पूरा लाब ले और जानकारी मांगे निजर छाले इस तर से आपको पूरतिया जानकारी दी जायाएगी क्या लंबित मांँखे हैं आपकी और क्या चिन चीजों पर सर्चाय नहीं हो पा रही है तो आप ज़्यादा अच्छोंगा हर कारण और हर समस्या का हल आपके यहाँ पी ताकत है जितनी आप बढ़ाएंगे अपनी ताकत को उतना आपकी समस्या यहाँ पे मैदान में सुनी जाएंगी तो बहुत अच्छा होगा आने वाले समय में वीडियो को सेयर करते रहिए लाइक करते रहिए और अपने चैनल से लोगों को जोड़िए धन्यवाद दोस्ते